हेल्थ सेक्टर में जिस तरह से बदाव कर रहा है मोदी जी हमेशा टोटल में सोचते हैं वो कभी टोकन में नहीं सोचते हैं हमें हेल्थ एंड वेल्नेस सेंटर एक लाग छपन नजार से अधिक हेल्थ एंड वेल्नेस सेंटर बनाए Health and Wellness Center तो बन गया लेकिन वहाँ डॉक्टर चाहिए डॉक्टर चाहिए तो हमें मेडिकल की सीट भी बढ़ानी पड़ेगी अम मानते हैं कि हमें डिस्पेंसरी चालू करनी है तो हमें हमें मेडिकल कोलेज बढ़ानी होगी हमें डॉक्टर बनाना होगा हम चाहते हैं कि मेडिकल कोलेज के पास इंफ्रास्ट्रक्शर होना चाहिए दूसरा हम चाहते हैं कि मेडिकल कोलेज के पास फेकल्टी होनी चाहिए और तीसरा हम चाहते हैं कि मेडिकल कोलेज के पास पेशन होना चाहिए यह तीन प्रावधान पुरा करने वाली प्राइवेट मेडिकल कोलेज हो या गवर्मेंट मेडिकल कोलेज हो नेश्नल डेंटोल कमिशन और नेश्नल नरसिंग और मिड़जरी कमिशन बिल राज सदन में नव सदर्शों ने बिल के समर्थन में अपनी बात रखिये जो सदर्श अपनी बात रखने के लिए खड़े हुए है, सभी ने समर्थन दिया है, मैं सभी का अभिनल्दन करता हूँ सुस्मित पातरा जी, पुकर सिकंदर कुमार जी, ऐस निरंजन रेडी जी, एम थंबी दुराई जी, जीके वासन जी, पुनेश्वर कलिता जी, ममता मोहंता जी, विजैसाई रेडी जी, और कनक मेटला रविंद्र कुमार जी सभी ने अपनी महत्वपुन बात रखी है, विश्वरी डेपूटी चेर्मेन सर यह है, कि हम हैल्द सेक्टर में जिस तरह से बदलाव कर रहा है मोधी जी हमेशा टोटल में सोचते हैं, वो कभी टोकन में नहीं सोचते हैं और देश की समय स्थिति के अनुरूप क्या करने के आवशकता है मोधी जी ने अपने पंच प्राण को बताते होई रेड फोट से कहा था कि हमें विरासत से प्रेंगा लेके आगे बढ़ना है हमारी विरासत क्या थी, हमारी क्या विरासत है विराशत से प्रेणा लेके मागे बढ़े तो हम हमारी समश्या का समाधान टूंड सकते हैं हम सब लोगों ने कविड क्राइसीस के दर्मियन देखा सारी दुनिया में मैं तो उस वक्त सारी दुनिया के साथ मिटिंग कर रहा था बात कर रहा था सभी विश्व के हेल्थ मिनिस्टर के साथ देनिक और वाल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन के साथ देना दिन बात होती थी दुनिया को आचरिय था कि हमारे यहाँ लोकडाउन के सामने एजिटेशन चल रहे है हमारे डॉक्टर्स ड्यूटी पर नहीं जा रहे हैं हमारी नर्स ड्यूटी पर नहीं जा रही है हमारे पेरामेडिक स्टाफ ड्यूटी पर नहीं जा रहे हैं वेसी स्थिती में इंडिया में डॉक्टर भी अपनी सेवाई दे रहे थे नर्सीज भी अपनी सवाई दे रहे थे केवल सवाई नहीं अपने प्रांग की बिना परवा करे वो देश को देश के प्रती अपना समर्पन भाव व्यक्त कर रहे थे ऐसे मेरे डॉक्टर्स ऐसे मेरे सभी नर्सीज और पेरामेडिक स्टाप को मैं आज पार्लामेंट के फ्लोर से अभिनंदन करना चाहता है और उस वक्त मोदी जी ने उसको विरासत से प्रहना ली विरासत क्या थी हमारी हमारे देश में हेल्थ एक कभी कॉमर्स नहीं है और कोई कंट्री के लिए दुनिया के लिए हो सकता है लेकिन इंडिया के लिए हेल्थ ए सेवा है और इसलिए एक देश की जनता में सेवा भाव को प्रोसाहित करने से हमें फाइदा होगा या तो उसका बेसिक उसका मन को हम टंट्रोल सकते है मोदी जी ने उस वक्त हमारे हेल्थ वर्कफोर्स के लिए ताली बजाई थी अकाश में ट्राइक कलर से उसको अभिनंदन किया था और उसके जवाब में हमारे सारे देश के कोरोना वार्जिस लगे और देश को कोविड क्रैसिस से बचा लिया यह हमारी विरासत है और विरासत से प्रेणा लेके हम होलिस्टिक अप्रोच के साथ बदलाव करते हैं क्या बदलाव करने के आवशकता है मेडिकल एजुकेशन में हैल्थ सेक्टर में जो भी बदलाव करना है एक होलिस्टिक अप्रोच के साथ हमने केवल dispensary खोलने की बात नहीं की पुतकाल में होता था मांग आई तो dispensary खोल तो जी नहीं हमने dispensary भी खोली लेकिन जब हम health and wellness center last mile के व्यक्ति को health service प्रोवाइड करनी है affordable health care उपलब्द करानी है तो उसके लिए हमें health and wellness center 1,56,000 से अधिक health and wellness center बनाए health and wellness center तो बन गया लेकिन वहाँ doctor चाहिए doctor चाहिए तो हमें medical की seat भी बढ़ानी पड़ेगी और मैं आपको ए फ्लोर पर बताना चाहता हूँ कि 2004 के पहले 54,000 MBBS की seat थी आज 1,7,000 MBBS की seat बन आज medical MBBS की college साड़ा 300 थी आज 704 MBBS की college है medical college है एक क्यों किया अब मानते हैं कि हमें dispensary चालू करनी है तो हमें medical college बढ़ानी होगी हमें doctor बनाना होगा doctor बनने लगा और उसके साथ साथ medical education हम अच्छा बहतार और विश्व की आवशक्ता के अनुसार देश की आवशक्ता के अनुसार doctor का भी निर्मान करें और standard quality education भी दें not only for MBBS या medical education but nursing is also one part of medical education dentistry is one part of medical education एसब medical education का allied health services is also one part of medical education एसब medical education का एक पार है और देश की requirement को भी हमें ध्यान में रखना है और दुनिया के आवशक्ताओं को भी हमें पूरी करना है उसके लिए जो एक holistic का effort हमने लिया है इस effort के भलसुरूप हम सबसे पहले medical national medical commission लाए है उसको successfully implement किया उसके बाद allied health services bill लाए allied 56 type की health services के regulate करने के लिए quality education का प्रावधन किया उसको आगे बढ़ते बढ़ते हम आज dental commission commission bill और nursing mid advisory bill लेके आये है और उसके लिए बहुत बड़ी उसके लिए recommendation भी हुई है और member of expert committee 2013 में बनी थी और PGI चंदीगट के expert committee ने कहा था कि सभी education के लिए आपको स्वायत commission बनाना होगा जो council चल रही है उसके जगह पे आप commission बनाओ ऐसी recommendation की थी department related parliamentary standing committee ने 2017 में 109 वी report में भी कहा था कि सभी विभाग के सभी इस sector के लिए medical education के लिए अलग commission होना चाहिए और national health policy 2017 में बनाई गई थी उसमें भी बात रखी गई थी कि सभी health sector के लिए अलग commission का प्रावधान हो उसको देखते हुए हमने दो commission लाए और तीसरा commission हम आज लेके आये है यह लेके आने के लिए क्या उसको क्यों अनुसंशा करनी पड़ी मैं इस floor पर बताना चाहूंगा कि समय के साथ बदलना बहुत आवशक होता है समय के साथ हम ना बदलाव करें तो हमें पीछे रहने के रहना पड़ जाता है और इसलिए हम standard education कैसे दे नर्सिंग का standard education क्योंकि सिनारियो बदल गया डेंटिस्ट्री पहले केवल टित निकालना था अभी बहुत उसमें बदला हो गया अलग-अलग टाइप के एक्सपर्टाई जा गए अलग-अलग टाइप के डेंटिस्ट्री में भी अलग-अलग विभाग के एक्सपर्ट होने लगे उसके लिए education syllabus तयार करना उसके लिए courses चालू करना उसके लिए seat का प्रावधान करना और उसके लिए जो बदलती-बदलते समय के आवशकता है उसको कैसे हम fulfill करे उसका भी विचार करना आवशक था उसको आज स्थिती ऐसी थी जो council हम सब लोगों ने medical council की स्थिती देखी थी और आज medical council में और उस वक medical commission में और council में क्या फर्क पड़ गया council में जो लोग स्थापित लोग थे के इसे भी करके elected होके आ जाते थे 10-10-15-15 साल से होई लोग elected होके आते अपने group बना लेते थे और स्थापित ही दो जाते थे उससे बहुत medical council की स्थिती बिगड गई थे आज commission के रूप में best administration हो रहा है medical commission के द्वारा नहीं नहीं medical college पार दर्शकता के साथ खोली जा रही है medical college national medical commission के द्वारा एक command and control center बना के सब भी medical college को आज national medical commission के साथ वर्चूली जोड दिया गया है solar type के camera के द्वारा कोई physical inspection के भी आवशकता नहीं रहेगी ये बील में भी हम प्रावधान लेके आये है कि कोई nursing commission के द्वारा physical inspection के आवशकता ना हो dental commission के द्वारा कोई dentistry की college का physical inspection के आवशकता नहीं हो ये विवस्ता already हमने national medical commission में खड़ी कर दी है उसमें 16 camera लगा हुआ है medical college पा OPD कितनी आ रहे है passion कितनी आ रहे है दिखाई दे रहे है registry OPD registry हो रहे है दिखाई दे रहे है कितने passion और कितने equipment है दिखाई दे रहे है वहाँ आमें जाने के आवशकता ही नहीं है artificial intelligence के द्वारा हमारी medical college को ये सुचना मिलने लगी है कि भई आपके यहाँ OPD कम हो रही है आपकी इतनी OPD होनी चाहिए पपप हो जाता है वहाँ पर बढ़ाओ लेकिन आपके मानने तारद होगी automatic हो वहाँ तैयरी करने लगेंगे वहाँ operation नहीं हो रहा है हमें पता चलता है यहाँ बेठे बेठे हमारी artificial intelligence के द्वारा command and control center बता देता है कि ये medical college में ये टाइप की सुविधा का अबाव infrastructure आपका कम है ये सारी information आपका indoor passion कम है तो ये medical college से direct नेशनल मेडिकल कमिशन में information मिल रही है दूसरा जो लोग 10-15 साल से बेठे रहते थे वहाँ उसके जगह पे कमिशन बनने से ये mid advisory nursing कमिशन में बेप्रावदान रखा है dental कमिशन में बेप्रावदान रखा है केवल 4 साल से ज़्यादा वो नहीं रह पाएगे कमिशन के मुदद 4 साल होगी उसके ज़्यादा कोई नहीं रह पाएगे ताक कि पारदर्शक्ता आएगी दूसरा international standard के अनुरोप वहाँ education दिया जाएगा आज ये प्रावदानी नहीं ये clarification ही नहीं है कि कौन सा काम किसको करना है दुनिया के requirement बदल रही है ये बदलती requirement को पूरा करने के लिए कोर्स सिलेबा सभी में बदलाव करने के आवशक्ता है और उसके साथ साथ inspection की system को बदलना है आज एक case स्थिती में ने देखि एक बार मैं review कर रहा था तो inspection करने वाले निती निर्धारन करने वाले और बाटने वाले या तो affiliation college को approve करने वाले वो ही होते थे तो जो rules, regulation और प्रावधान होते थे मैं private college से represent कर रहा हूँ तो मैं private college के हित में ही वहाँ जो नितिया बने उसके लिए प्रयास करूँगा private college के हम खिलाब नहीं है लेकिन उसका influence वहाँ नहीं होना चाहिए उसके पर उसको balance करने वाला आज कोई नहीं था myself is health minister बड़ मेरा कोई control उसके पर नहीं एक council ताई करेगी वो होगा हम उसके पर control नहीं करना चाहते है लेकिन उसकी जवाब दे ही तो होनी चाहिए जवाब दे ही सुनी चित तो होनी चाहिए तो ये जवाब दे ही सुनी चित करने के लिए कोई प्रावधान और कोई वेवस्ता ये दोनों में दोनों council में नहीं थी फिर उसको कैसे हम responsible करे हम उसको कैसे स्टांडराइज करें हम उसको कैसे बेस्ट तरीके से रेगुलेट करें हम उसको कैसे स्वायत्त बोड़ी यहां मेरे पहले तरमेंदर प्रदान जी अपने बील के विशेग के संदर्ब में अपने बात रख रहे थे तब वो बोल रहे थे कि स्वायत्ता हम उसको वर्क करने के के स्वाइत्ता देना चाहते हैं देने दिन काम में हम कोई उसमें एंटरफिरेंस नहीं करना चाहते हैं लेकिन आज जो काउंसील है उन्होंने जो के सामने किसी को कुछ कहना है medical college को कुछ कहना है तो आज वो medical commission के chairman के सामने appeal करते है medical commission के chairman से भी उसको satisfaction नहीं हुआ तो ministry में वो appeal करते है और वहां से तीन step उसको मिल जाता है बाद में ही उसको court में जाने की स्थिति निर्मन होती है ताकि court का case भी नहीं बढ़ता है पहले इसी स्थिति थी हर दिन हर medical college court में चली जाती थी मैं आज आपको माननी deputy chairman सर बताना चाहूंगा खुशी से बताना चाहूंगा ए दिस यार 54 new medical college हमने एलोट की है 54 new medical college को permission को प्राइवेट को भी दी है government को भी दी है लेकिन आज कोई court case नहीं हुआ है सब consensus से हुआ है हमने उसको बता दिया है आपके यह facility नहीं है हम नहीं देंगे एक दम पारदर्शक्ता के साथ कोई किसी को मिलना नहीं है मैंने medical college को पहले तो ऐसा था कि medical college लेना मतलब दूसरी तीसरी बात होती थी हमने clear किय मैंने स्वयब ने एक बार सभी medical college की meeting करके कहा कोई किंतु परंतु की जगह नहीं है कोई बिचोलियों को ढूंडने के आवश्चता नहीं है आपने requirement पूरी की हम चाहते है कि medical college के पास infrastructure होना चाहिए दूसरा हम चाहते है कि medical college के पास faculty होनी चाहिए और तीसरा हम चाहते है क medical college के पास patient होना चाहिए यह तीन प्रावधान पुरा करने वाली private medical college हो या government medical college हो आप खुशी से आईए भारज सरकार आपको एपरोल दे देंगे आज 54 new medical college को एपरोल ए साल में दिया गया है क्योंकि हम देश में हम नहीं चाहते है कि यहां इस तरह से हम regulate करके रखे medical education को nursing education को dental education को ताकि हमारे student को विदेश जाने की नोबत आए हमारे प्रतिवार्श हजारों की संख्या में हमारे student विदेश पढ़ने के लिए जाए और वहां खर्च करे वहां education quality केसी है नहीं है उसका mapping हम यहां बेटके तो नहीं कर सकते हैं और हमने कोविड क्राइसिस के दर्मिय में बात मानी प्रधान मंत्री जी के सामने रखी तो प्रधान मंत्री जी ने कहा कि केवल युक्रेन में ही नहीं होंगे दुनिया के देशों में कितने हमारे student पढ़ते है medical education में है तो पताथ चला कि 60,000 student विदेश में पढ़ रहे थे और उसको कोविड के दर्मियान और स्थिती में मोदी जी ने वापस लाने की एक बहुत बड़ी मोहीम operation चलाया और हमारे सारे student को वापस लाये तब पता चला कि इतनी बड़ी संख्या में हमारे student विदेश में पढ़ते हैं क्या हम हमारे देश के युवाव को इंडिया में opportunity नहीं दे सकते हैं क्या हमारे student यह पासर मिले हमरे expressional district में काम करने वाले या तो expressional district में रहने वाले हमारी यूतियों को नर्स बनने की opportunity मिले उसके लिए क्या करना चाहिए और हमने लगभग ज्यादा district में medical college चालू कर दी है और आगे medical college हम बढ़ाते जा रहे हैं और उसके साथ nursing college भी nursing एक बहुत बड़ी opportunity है आज देश में यहां बात हो रही थी कि dentist ए हमारा soft power है उससे हम दुनिया की सिवा भी कर सकते हैं और आजी विका भी कमा सकते हैं हम बली बाती समझते हैं आज हमारे केरला की nurses आज हमारे भारत की nurses आप अमरीका में जाओ कल्पना ही नहीं कर सकते हैं भारत के doctor और भारत के nursing के बिना वहां का health sector पुरा हो सकता है जी नहीं आज अमरिका की 8% नर्सिस इंडियन नर्सिस है आप गल्प कंट्री में चले जाओ गल्प कंट्री में जादा तर हमारा health workforce इंडियन है और आप केरला में चले जाओ केरला की जो आपको समरुद्धी दिखाए दे रही है वहां नर्सिंग के रूप में पेरामेडिक स्टाप के रूप में अपनी सेवाए दे रहे है दिन्हाम दिर्हाम और डोलर में पैसा कमाते है और अपने वतन में वो पैसा बेशते है ताकि हमें वहां हमारी समरुद्धी दिखाए दे रही है एस समरुद्धी को एंकेस करने के लि कि आज nursing sector में भी syllabus बदल रहा है, दुनिया के क्या demand है, दुनिया में आज विश्व के European देश, जपान, वहाँ से demand आती है, कि हमें Indian nurse चाहिए, क्योंकि Indian people are polite and peace loving, इंडिया के लोग polite होते है, peace loving होते है, और इसलिए दुनिया चाहती है, कि इंडिया के main workforce हमारे यहाँ आए, जपान ने कहा कि Japanese language हमें सिखानी है, और हमारी nurse यहाँ से तयार हो, जपानिस language में तयार हो, और उन्होंने आगरा रखा कि North East से, हमें nursing workforce मिले तो अच्छा है, और मैं इस सदन को बताना चाहूंगा कि हमने Assam की तीन nursing college में Japanese language पढ़ाना चालू करती है, और हमने decision लिया है, कि सब भी हमारी nursing college है, वहाँ nursing college में second language के रूप में पाच्छे language हमने identify की है, यह पाच्छे language, French language, German language, Japanese language, Arabic language, उसमें से कोई ने कोई एक language सिखे, ताकि वह यहाँ से वहाँ जोप के लिए जाए, तो उसको सुविधार है, और दुनिया की भी मांग पूरी हो, और हमारे देश के लोगों को रूजगारी का आउसर भी मिले, देश में भी रूजगारी का सरकार के और से प्रधानमंत्री जी ने बहुत महतुपूर्ण decision लिया, कि हमने medical college चालू की है, सब भी medical college के साथ एक nursing college भी हम मंजूर करते हैं, 10 करोड रूपया additional दिया जाएगा, ताकि medical college के साथ एक nursing college भी, B.H.C. nursing college भी वहाँ start हो, और वहाँ बेतर education भी है, यहाँ सर्मान सदर्शन ने अपनी बात रखते हुए कहा, कि हमारा medical nursing education allied health services के लिए भी medical college में opportunity होनी चाहिए, मैं बारज सरकार मानती है, कि medical college के और medical college MBBS का ही education देशन नहीं होना चाहिए, MBBS के साथ वहाँ nursing college भी चले, वहाँ paramedic और health services भी, all type of allied health services के course भी चले, और हमारे थंबी दुराईजी ने कहा, हम तो open है, लेकिन आपकी state government उसमें support नहीं करती होगी, तो मैं अवश्य लिखूंगा कि संसद में विश्य उठा है, आप आपके राज्य में allied health service का course को चालो करना चाहिए, तो अवश्य उसको opportunity देनी चाहिए, क्यों हमें health workforce, new skill health workforce मिल जाता है, तो हमें opportunity को encase करना चाहिए, और मैं अपक्षा करता हूँ, कि राज्य सरकार उसके पर काम करें, यहाँ next के बारे में भी बात हुई, next की exam, हम medical college में भी MBBS के लिए भी लेना चाहते हैं, और dental, commission द्वारा dentistry, और nursing के लिए भी लेना चाहते हैं, उसका उद्देश यह है, आज उसका implementation ओल्रेडी, legal विभाग में हो गया है, और example को LLB करता है, तो LLB हो गया, लेकिन उसको advocate के रूप में जब practice करनी है, तब उसको exam pass करनी होगी, जब exam pass करनी के बाद ही वो practice कर वेसे आप MBBS हो गए, आप BST nursing हो गए, आपका degree मिल गए, लेकिन जब आपको nursing के रूप में कोई जगा पे job में जाना है, आपको medical practice करनी है, आपको nursing के practice करनी है, तब आपको next exam लेनी है, और next exam से pass out व्यक्ति वहाँ जा सकता है, और उसमें कोई गबराने के आवशक्ता नही है, एक कोई exam, कठिन exam ले ऐसा नहीं है, जिन्होंने जिस विशे की पढ़ाय की है, उसका एक average assessment के रूप में वो लिया जाने का प्रावदान, हमने किया है, ए साल में तो हमने नहीं लिया है, और अगले साल में हमने MBBS के लिए next exam को अभी उसकी preparation हो रही है, बाद में लेंग nursing education दे पाए, हम best से best हमारा dentist education दे पाए, मैं अप्यक्षा करता हूँ, कि दोनों बिल आने वाले समय की मांग को पूरा करने के लिए है medical education का, हमारी देश की वर्तमान requirement को भी पूरा करना है, देश की भविश्की requirement को भी पूरा करना है, quality education हमें health sector में provide करना है, स्थापित हितों से देश को मुक्ती दिलाना है, एक पारदर्शी education health sector में हो, उसके लिए जो हमने बदलाव शरू किया है, उसकी स्रेणी में ए तीसरा और चोथा बदलाव है, pharmacy commission भी पांचवा बदलाव के रूप में आएगा, ताकि education की synergy बनी रहेगी, पारदर्शी तासे इस सेक्टर में education होगा, कोई बीचोलिया और किसी की recommendation की आवशक्ता नहीं होगी, एक balance education याने की एक best opportunity अपील की दी जाएगी, ताकि उसकी कोई बात को रखना है, तो अवश्रा रख पाए, digital technology का उप्यो करना है, artificial intelligence के साथ assessment करना है, human interference को कम से कम करना है, ताकि education सच्मोच एक international standard का हमारा education बने और दुनिया में एच्छबी होनी चाहिए, आज मुझे proud है, हम सबको proud है, Indian doctor है, दुनिया रिगाड करती है, दुनिया को health workforce चाहिए, तो पहला वो approach करें इंडिया को, कि इंडिया से में nurse मिल रही है, इंडिया से में dentist मिल रहा है, इंडिया से में allied health service force मिल रहा है, तो पहली priority दुनिया के लिए इंडिया होनी चाहिए, ऐसा education standard बनाने के लिए, हम nursing commission और dentist commission बिल लेके आया है, एक के बाद एक बिल में आपके सामने रखोंगा, और मैं विश्वास करता हूँ, मुझे सद्धा है कि इननीमस के लिए हम बिल पास करेंगे.